नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very welcome to all for session. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आज बात करने आए हैं कि भैया जे डबल ई में ये चैप्टर्स नहीं आएंगे। तो क्या जे डबल ई का सिलेबस रिड्यूस हो रहा है, कौन से चैप्टर्स नहीं आएंगे, देखना है। तो देखो, ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं, बट उसके पहले बता दूं आपको इस चैनल पे ऐसे बेहतरीन कंटेंट जो आपका र-, मार्गदर्शन करेंगे, आपको रास्ता दिखाएंगे और सही सही समय पे सही इंफॉर्मेशन देंगे, ये आपको इस चैनल पे मिलते रहेगा। तो अगर ऐसा कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो तो मेक श्योर करो कि चैनल पे सब्सक्राइब रहें, ठीक है। बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशंस मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं। अब जानने की कोशिश करते हैं कि भैया क्या माजरा है पूरा, अ, जे डबल ई के सिलेबस का। तो एक न्यूज आई कि भैया एनसीईआरटी सिलेबस रैशनलाइजेशन हो गया, और रैशनलाइजेशन मतलब सिलेबस को रिड्यूस कर दिया गया, उसमें बहुत सारे चैप्टर्स, अ, और, अ, कॉन्सेप्ट्स को हटा दिया गया। क्यों किया गया? To reduce the burden of the students. ऐसा न्यूज बोले, हम लोग बोले ठीक। अब क्या क्या हटाया गया? तो भैया जैसे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है मैथ में, इसमें properties of inverse trigonometric function super important चीज पूरा का पूरा हटा दिया, पूरा का पूरा प्रॉपर्टीज ऑफ आईटीएफ हटा दिए, मतलब आईटीएफ में 90% सिलेबस हटा दिया। और उसके बाद डिटर्मिनेंट्स में सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स, इसको पूरा का पूरा हटा दिए, जबकि JEE में सबसे ज्यादा सवाल यहीं से आता है, एनसीईआरटी ने इसको हटा दिया। JEE का सिलेबस की अभी बात नहीं कर रहे हैं, ये सब एनसीईआरटी रैशनलाइज्ड एनसीईआरटी सिलेबस 12वीं कक्षा, तो एनसीईआरटी में ये पूरा आईटीएफ का 90% हटा दिए। वैसे ही डिटर्मिनेंट का प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट हटा दिए। केमिस्ट्री में तो हद ही कर दी, केमिस्ट्री में तो इतने सारे चैप्टर्स ही हटा दिए, पूरा चैप्टर ही डिलीट कर दिया। देखो पूरा चैप्टर निपटा दिया इन्होंने एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी से पूरा चैप्टर हटा दिया। फिजिक्स में क्या किया, फिजिक्स में हर इन इन चैप्टर्स में ये सारे टॉपिक्स हटा दिए। तो भारी मात्रा में रिडक्शन किया इन्होंने एनसीईआरटी में, सीबीएसई वालों ने, ठीक। अब सीबीएसई वालों ने तो रिडक्शन कर दिया, लेकिन उससे क्या हुआ? उससे ये हुआ कि बच्चों के दिमाग में आया सवाल। ये सवाल मेरे एक वीडियो पे एक बच्चे ने पूछा, अल्ट्रा मैक्सट्रॉन ने, कि sir make a video on whether the questions from deleted chapters NCERT will appear in JEE Mains और नॉट। 118 बच्चों ने लाइक किया। क्यों? क्योंकि बच्चों के दिमाग में सवाल है कि सर एनसीईआरटी तो रिलीज, अ, डिलीट कर दिया, अब एनसीईआरटी डिलीट कर दिया तो स्कूल पढ़ाएगा नहीं, स्कूल नहीं पढ़ाएगा, बाकी जगह भी नहीं पढ़ना है उसको, लेकिन JEE के लिए पढ़ना है। कई बार कई जगह तो टीचर बोल रहे हैं पढ़ाएंगे ही नहीं, एनसीईआरटी से हट गया, शायद JEE में भी ना आए, JEE में भी हट जाएगा। अब बेचारा बच्चा डाउट में आ गया, बच्चा सोच रहा है क्या करें, JEE में सवाल आएगा कि नहीं आएगा। और अब देखो तो हुआ क्या कि similar to the previous year 30 of the NCERT syllabus, अब ये पिछले साल जो रैशनलाइज हुआ था उसमें और ये रैशनलाइजेशन करते करते जून 2022 लगाए। अब लेकिन पूरा मसला ये होता है कि आखिर आपने ऐसा किया क्यों? आपने बोला कि यार बच्चों का प्रेशर घटाना है, ठीक, तो वो आपने एनसीईआरटी में घटा दिया और JEE में नहीं घटाया। आपने तो JEE में ऐसा कुछ अपडेट नहीं दिया, JEE में कुछ बोला नहीं कि N C, अ, JEE में सिलेबस घटेगा। अब आपने बच्चे का टेंशन और स्ट्रेस लेवल आपको घटाना था, तो आपने आधी जगह हटाया और आधा नहीं हटाया, तो बच्चा ज्यादा टेंशन में, आप बेचारा सोच रहा है प-, पढ़ूं कि ना पढ़ूं, वो बेचारा असमंजस में लटक रहा है कि पढ़ें कि ना पढ़ें। तो अब एक इन्होंने जो बोला कि हमने क्यों किया है, तो इन्होंने बोला कि भैया हमने तो ये इसलिए किया है क्योंकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा करना है, तो हमने इसलिए नहीं हटाया है कि हमको कंपटीशन आसान करना है, हमने तो इसलिए हटाया है कि हमको सीबीएसई में कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा लाना है। कॉम्पिटेंसी बेस्ड मतलब काबिलियत वाले। अब काबिलियत वाले आप क्वेश्चन लेकर आएंगे तो अब इसका क्या मतलब है, चलिए देखते हैं और थोड़ा जानते हैं। तो देखो अफेक्टेड स्टूडेंट्स के बारे में थोड़ा सा सोचते हैं। जो बच्चा अफेक्ट हुआ है, दो टाइप का बच्चा है, एक ऐसा बच्चा जो सिर्फ सीबीएसई एग्जामिनेशंस प्रिपेयर कर रहा है और एक ऐसा बच्चा जो सीबीएसई तो कर रहा है लेकिन उसके साथ साथ वो जेई नीट भी दे रहा है। अब देखते हैं इन दोनों के जीवन में क्या भूचाल आया, ध्यान से समझिएगा। तो देखो यार, some schools feel NCERT's deletion in math science textbooks will affect learning. तो जो बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है वो भी ज्यादा खुश नहीं है, क्योंकि उनके टीचर्स का कहना है कि यार आपने जो जो चीजें हटा दी हैं, पहले ही सिलेबस कम था, सिलेबस बहुत ज्यादा नहीं था, लेकिन अब जो सिलेबस है वो और भी कम है। तो ठीक है, आप कम करते जाइए, एक ऐसा जमाना आएगा कि बारहवीं कक्षा में बच्चों से पूछ लीजिएगा, बेटा what is BODMAS, BODMAS का फुल फॉर्म बताइए, बच्चा बॉडमास का फुल फॉर्म लिखकर आएगा, पांच नंबर दे दीजिएगा। फिर अगला बार पूछिएगा कि what is the table of ten, ten का टेबल लिखो, बच्चा टेन का टेबल लिख कर आएगा, थ्री मार्क्स दे दीजिएगा, खुश रहेगा बच्चा, बच्चे को नो टेंशन। तो यार आप बच्चे का सिलेबस तो हटा दीजिएगा, सिखाइएगा ना, आने वाले वक्त में नौकरी कर रहेगा ना बेचारा, तो कैसे नौकरी करेगा, खाली दो का पहाड़ा याद करके, फाइव का टेबल याद करके, या बॉडमास सीख के, या फिर इससे ऊपर कुछ जाइएगा, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन, दुनिया से कॉम्पीट करना है ना उसको, खाली भारत भारत में एक शहर में रह जाए ऐसा तो है नहीं। तो आप हटा तो दिए, बारहवीं वाला बच्चा क्या फील कर रहा है, उसके टीचर्स क्या फील कर रहे हैं, उनको उनको भी लग रहा है कि गलत हुआ, बच्चे का प्रेशर नहीं हटा अभी। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये, तो अब एनसीईआरटी ने तो हटा दिया, अब एनसीईआरटी तो इसलिए हटाया बच्चे पे प्रेशर कम हो, एनईपी आई, ये हो वो हो, फलाना ढमकाना। तो एनसीईआरटी जब रिवाइज कर दिया तो फिर अब जेई को भी करना चाहिए, एनटीए को भी हटाना चाहिए। अब सबसे बड़ा सवाल यही बड़ा, students in the dark on the syllabus for competitive examinations, क्योंकि हमारे देश में JEE में और नीट में सिर्फ एक एग्जाम थोड़ी होता कि ऑल इंडिया में सिर्फ JEE हो रहा है। अरे नहीं भाई, हर स्टेट एग्जामिनेशंस होते हैं, तेलंगाना ईएम सेट होता है, फिर डब्ल्यू बी JEE होता है, फिर कॉमेड के होता है, फिर सी यू ई टी होता है, फिर ये होता है, फिर वो होता है, और हर एग्जामिनेशन यही लिखता है हम our syllabus is based on NCERT. अब जब आप लिख रहे हैं our syllabus is based on NCERT, तो आपको ये भी बताना होगा ओल्ड एनसीईआरटी की न्यू एनसीईआरटी, क्योंकि एनसीईआरटी तो बदल गई है। तो अब ये बताइए, आपने एनसीईआरटी बदल दिया, एग्जामिनेशन का कुछ बदला नहीं हो, कुछ पता भी नहीं है, तो बच्चा क्या करे? वेट करे, आपको ऐसे देखे, अच्छा मालिक अब बताएंगे, मालिक बताइए, साहेब बताइए, ऐसा नहीं करेगा ना। तो अभी सबसे बड़ा सवाल यही है कि रैशनलाइजेशन तो हुआ, तो अब कंपटीशन का क्या होगा? तो अब ये सारे बच्चों के दिमाग में सवाल है। देखो, देख रहे हो ये सारे जो कमेंट्स है ना, ये यहीं से उठाया हूँ। Should we prepare all syllabus और leave the deleted topics? Is this reduced syllabus applicable for JEE Mains 2024? Is this applicable only for boards? Does the JEE syllabus get after this? अब ये हर बच्चा पूछ रहा है, हर बच्चे के दिमाग में ये सवाल है, ये दोगलापन का है। तो फिर JEE aspirants, मतलब हालत तो बहुत खराब है। तो आप देखो एनटीए ने क्या कहा, एनटीए आया, इस जेली JEE सिलेबस रिड्यूस, तो एनटीए ने बोला नहीं। क्यों? एनटीए बोला रुको, हम एनटीए हैं, वो सीबीएसई है, सीबीएसई और एनटीए में कोई ना, हम जानते नहीं है, भले वो पर्दे के पीछे दोनों दोस्त हों, चोर चोर मौसेरे भाई, लेकिन यहाँ पे बोल रहे नहीं हमारी दोस्ती है ही नहीं, हम JEE का सिलेबस नहीं घटाएंगे। तो उन्होंने क्या बोला कि टाइम्स नाउ का ये आर्टिकल है 9 अप्रैल 2023 का, no change in syllabus for CUET, JEE Mains confirms NTA. अब इन दोनों में नहीं है तो जाहिर सी बात है नीट में भी नहीं होगा, क्योंकि एनटीए ही है जो नीट भी कंडक्ट कराता है। तो इन्होंने बोला कि नहीं कोई चेंज नहीं है। तो अब बच्चा बेचारा कोना में बैठ के माथा खुजा रहा है कि अभी एक बात बताओ, बारहवीं में ये लोग, ये लोग बोले कि प्रेशर घटाना है, ठीक मान गए, तो प्रेशर घटाने के लिए ये लोग बोले कि बारहवीं में सिलेबस ही हटा दो। क्या हटा दिए? 40% सिलेबस हटा दिए। अब बच्चा 100 में से 40 पढ़ेगा ही नहीं, 60 पढ़ेगा। बहुत बढ़िया, प्रेशर घट गया। लेकिन यही वो बच्चा है जो JEE देने जाएगा। अब ले, जब वो JEE देने पहुंचा तो पता चला उसको कि जितना JEE में सवाल आएगा उसमें 40% तो पढ़ ही के नहीं आया। बेचारा 40% तो ऐसे ही वो रेस से बाहर हो गया। बचे हुए 60% में जो सवाल आए, अब सारे सवाल बनते कहाँ हैं? बचे हुए 60% में जो सवाल आएंगे उसमें जो आएगा बना लीजिएगा। अब बेचारा वो सोच नहीं पा रहा है कि उसके साथ अच्छा हुआ कि बुरा हुआ, उसका भला हुआ कि उसका कटा। ये हालत कर दी है लोगों ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब एनटीए ने क्या किया कि भाई, और ऊपर से एनटीए का सुनो, अभी एनटीए आके ना एक एक अपना नोटिफिकेशन दिया था, इस नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ोगे तो समझ कुछ नहीं आएगा, मैं समझा दे रहा हूं। एनटीए क्या बोला पता है, जब उससे सवाल किया गया कि चचा ये बताइए बच्चे लोग का आपको जीवन आसान करना है, ऐसा वैसा फलाना ढिमकाना, तो आप सिलेबस रिड्यूस कर रहे हैं कि नहीं, या फिर बच्चे के लिए कंफ्यूजन है, आ, कहीं पे न्यू एनसीईआरटी कहीं पे ओल्ड एनसीईआरटी, क्या होगा? तो बोला कि देखिए हम बच्चों को खुला ऑप्शन देते हैं। तो लोगों ने बोला अच्छा बताइए क्या खुला ऑप्शन दे रहे हैं? तो ये बोले कि देखो हम खुला ऑप्शन दे रहे हैं ना बच्चों को, हम बच्चे से टोटल 30 सवाल पूछते हैं, 20 एमसीक्यू और 10 न्यूमेरिकल टाइप। उस 10 में से 5 का ऑप्शन रहता है, 5 बनाइए 5 छोड़िए। तो अगर बच्चा का कोई सवाल आ गया जो आउट ऑफ सिलेबस है तो 5 छोड़ देगा। बोले वाह गुरु बहुत बढ़िया, तुम ही तेज हो। अब ये बताओ कि वो 5 सिलेबस वाला नहीं आया तो वो तो छोड़ देगा, लेकिन क्या ये गारंटी देते हो कि जो बचा हुआ 25 है वो हर हाल में न्यू सिलेबस से आएगा, ओल्ड से नहीं आएगा? वो बोले नो कमेंट्स, हम इस पे कुछ नहीं कह सकते। मतलब देख रहे हो कैसे, मतलब, मतलब क्या बोले, हम शब्द नहीं निकाल पा रहे हैं कि कैसे बच्चों का गलत बात है। चलिए एनीवेज आगे बढ़ते हैं। तो आप क्या करना है, तो unless officially notified by NTA, अगर एनटीए जब तक नहीं बोलता है तब तक आपको नहीं मानना है, आपके लिए कोई चेंज इन द सिलेबस नहीं है, आपको पूरा पूरा पढ़ के जाना है। अब क्या प्रेफर करना चाहिए, ओल्ड एनसीईआरटी की न्यू एनसीईआरटी? तो जो बच्चा स्कूल का कर रहा है सीबीएसई एग्जामिनेशन, वो हर हाल में न्यू एनसीईआरटी से जाए। लेकिन इसमें से जो बच्चा सीबीएसई एग्जाम के साथ साथ कंपटीशन दे रहा है वो हर हाल में ओल्ड एनसीईआरटी ही पढ़े, क्योंकि ओल्ड एनसीईआरटी में नए वाला तो है ही है, उससे एक्स्ट्रा भी है। और उस बच्चे को तो ऐसे भी जब वो कंपटीशन कर रहा है तो सिर्फ एनसीईआरटी से काम होगा नहीं, केमिस्ट्री में तो हो जाएगा लेकिन मैथ फिजिक्स में नहीं होगा, या बायोलॉजी वाला जो बच्चा है वो उसका केमिस्ट्री बायोलॉजी हो जाएगा, फिजिक्स नहीं होगा, तो उसको तो हर हाल में उससे थोड़ा ऊपर जाना ही पड़ेगा। ठीक है, इस दोगलेपन को एनटीए जब भी समाप्त करे करे, बट अभी तो हालात ऐसे ही हैं। ठीक है, तो बस यही आपको update देना था। तो चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा, आपके कोई भी ऐसे डाउट्स जो आते रहते हैं मैं उसको क्लियर करता रहूंगा। आपके, आपका काम है सवाल पूछते रहना, आपको जो भी डाउट होता है, जो भी परेशानी है, सवाल पूछते रहिए। मेरे को कोई भी ऐसा सवाल लगा कि ये जनमत का सवाल है, सारे लोगों का सवाल है, इस सवाल पे क्रांति है, इस सवाल पे आंदोलन है, तो उस सवाल का जल्द से जल्द निवारण लेकर मैं आऊंगा। इसीलिए चैनल पे सब्सक्राइब रहिए ताकि कोई भी ऐसी स्थिति परिस्थिति विषम ना बन जाए। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए और मजे करते रहिए, पढ़ाई कीजिए। Bye bye, good night.